राजिस्थान के बारा में क्रशी उपज मंडी में एक किशान लहसुन बेचने के लिए आया मायूस होकर लोट गया मंडी में किशान के लहसुन का किसी विव्यापारी ने भाव नहीं लगाया गोपाल पुरा दुनी खेडा निवासी संजय महता शौमबार को मंडी में लगबग आठ क्विंटल लहसुन बेचने आया था लेकिन यहाँ पर दिन भर खड़े रहने के बाबजूत किसान का माल नहीं बिख सका संजय महता ने बताया कि ब्यापारियों ने लहसुन को नापास करते हुए भाव नहीं लगाए इससे गुसाई किसान ने मंडी गेट मेल खेडी रोड पर लहसुन की ट्रॉली को खाली कर दिया किसान महता ने बताया कि इस बार लहसुन की खेती करने वाले किशानों को काफी नुक्सान पहुंचा है यहां तक कि लागत भी नहीं निकल पाई किसान को लगबक 50,000 रोपए का नुक्सान पहुंचा है अट्रू के हानी हेडा निवासी नारायन लाल ने भी अपने दुखों बया करते हुए कहा के लहसुन कोडियों के भाव बिक रहे हैं इससे लागत मजदूरी आदे भी नहीं निकल पा रही है पांच गुल्ण कितने पाई कितने मेन तो क्या मेन दिए अकायवी डिए जुटायवी के सब गी जब मोत में मेना पड़ाय विराय अपाई मेना पूरा पूरा गाठाए है गाठा मंदा मैं पचार जार गाठा है से पर सब्सक्राइन थी लिए करी मानें है ऐस नावी आपका और अनेड़ा आप परसा ही आट देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर